आज हम अलू की पूरी बनाने जा रही है जो के बहुत टेस्टी बनती है उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए जे मैंने चार अलू बजन में जे 1500 ग्राम है 150 ग्राम बॉइल्ड पटैटो बले हुए अलू है और जे मैंने ब्यासे 300 ग्राम आठता लिया है और इसके बाद जे कटी हुई हरी मिर्चे दो एक चम्मच बन टीस्पून है कैरम सीर्स अजमायन हाफ टीस्पून अमचुर पाउडर ड्राई जिंजर पाउडर बन टीस्पून सौंप पाउडर हाफ टीस्पून गरमसाला लाल मिर्च पाउडर धनिया पाउडर साबत जीरा नमक सौंट पाउडर और तलने के लिए तेल इतने इंट्रीडियर हमने लिया है सबसे पहले हम आलूं को मैश कर लेंगे अच्छी तरह से मैश करना है कोई भी गुठली ना रहे हमने आलूं को हाथों से मैश कर लिया है प्रंतु कई बार कोई गुठली रह जाते है तो उससी अच्छा नी बनता पहले जमानने में तो सिलबटा रहता था उस पे लो कर लेते थे अब हम इससे करेंगे तांके बिल्कुल मलाइम हो जाए ऐसे जैसे सिलबटा चलाते हैं हम पापड़ों के लिए यसी परकार से करत इससे कोई भी गुठली नहीं रहेगी और हमारी पूरी बहुत अच्छी बनेगी अट्टा बहुत अच्छा लगेगा ऐसे करते हुए अब हम अलू की पिठी का अट्टा लगाने जा रहे हैं अलू पूरी का जो हमने विशेश ब्या बात का ध्यान रखना होता है ब्याज यह रखना होता है कि हमने पहले अलू नी डालने होते हैं अगर अलू जादा पड़ गे तो आप अट्टा थोड़ा ना बार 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 इतना सारा गुन लगो आपको जरूरत इतने अट्टे की है तो पहले अपने जरूरत के मुसार आपने अट्टा डालना होता है कि हमें इतना अट्टा जैसे मेरे को इतना अट्टा बनाना है क्यों आजमायन एक टीस्पून कटी हुई हरी मिर्च मैंने दो कटी है आप अपने टेस्ट के मताबक कम ज्यादा करते हैं आदा चमच अमचूर पाउडर एक टीस्पून सौंग पाउडर अमचूर पाउडर हाफ टीस्पून और गरम मसाला पाउडर गरम साला पाउडर धनिया पाउडर और धनिया पे प्रेश पत्ते चौप किये हुए काली मिरच हाफ टीस्पून यह हमारे पास कसूरी मिर्थी अम्दियच एक टेबल स्पून इसे इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है और जो हमारी अलू की पूरी है ब्या नक्सान दाइक नहीं रहती अलू भारी होते हैं पचने में बायू प्यादा करते हैं तली हुए चीज़ों में जब हम मिर्थी एक आदा टीस्पून साबत जीरा क्यूमिन सीट्स एक टीस्पून धनिया पाउडर और अजे नमक आप अपनी ओधे के मतावक और टेस्ट के मतावक डालें लाल मिर्च पाउडर भी आप अपने टेस्ट के मतावक डालें मैं बन फोर्थ टीस्पून मला रही हूं क्योंकि हम कम खाते हैं और सौंट पाउडर सौंट पाउडर आप इसकी जगे अधरक का दुकस किया हुआ अधरक भी डाल सकती है क्योंकि सौंट पाउडर इसे नोर्थ में सुंड बोलते है उसका पाउडर ड्राई जिंजर पाउडर जे मैं हाफ टीजपून डाल रही हूं अम्चूर पाउडर भी हमने हाफ टीस्पून डाला है अब हम सभी चीजों को मिक्स करेंगे अच्छी तरह हाथों की हल्प से मिक्स करेंगे अट्टा भी ने थोड़ा रख लिया है पहले हम इतने अलुओं से गूंद कर देखेंगे पहले हमने अट्टा लेना होता है को मैंने चकले पे आप किसी भी सिल बटता हो तो उस पे बिलकुल देखे नरम बना लिया है जैसे अट्टा ही गुथा होता है अगर आम सीधा डालते हैं तो उससे क्या होता है कि गुठ्रिया रहा जाती है हमारा पूरी काटा सौफ नहीं बनता हमने अलू के साथ अट्टे तो बन बम बनचे पीशे होता है हमने 200 ग्राम अट्टए में 1.500 ग्राम आनलू उबले हुए जितने पानी के जरूर्त होगी हम इसका सकत अट्टा लगाएंगे अगर आप पानी नहीं डाला थे थोड़े अलू और डाल सकते हैं पर तरीका मैंने बता दिया कि तहले आपको जितना अट्टा चाहिए उतना अट्टा डाले अलू दिरे-दिरे करके डालें क्योंकि मैश्क अलू तो आप किसी और चीज में भी बढ़ता सकते हैं इतना हो जाई है देखिए हमारा अट्टा बिल्कुल जैसा पूरियों को टाइट टाइट अट्टा हमने लगा लिया है अब इसे हम ड़कर दस मिंट रखेंगे फिर इसकी पूरिया फ्राई करेंगे कहीं लोग क्या करती है पहले अलू डालेते हैं फिर अट्टा डालते जाती है इससे क्या होता है कि कई वर अलू में उबालते समें ज्यादा पानी रह जाता है जा आपकी अलू का मेशर्मेंट ज्यादा होता है तो धेर सारा अट्टा आप लगा कर रख लेती है ऐसा नहीं होना था यह मैंने अलू में एक बिल्कुल मलाई माट्टे जैसा ही चकले पे क अब हम इसे ढखा रखेंगे 10 मिंट फिर हम इसकी बनाएंगे पूरियां इसी भी कॉट्टन के कपड़े से आप इसे ढख कर रख दे हमारी आट्टे रखे को 10 मिंट हो गया है आप अपनी सुहूलत के मताब के जितनी चोटी बड़ी बड़ी चाहते हैं उसी इसाब से इसक अब देखिया हमारे अलू की एक की बुटली नहीं है एक जान हो गया क्योंकि हमने पहले अलू को बिल्कुल मलाइम पेस्ट बना लिया था आप सिल बट्टे पे जाएं किसी चोपिंग बोर पे किसी भी बोर पे आसे जा काउंटर पे अगर बिल्कुल काउंटर साफ है अब इसकी पूरियां बनाएंगे पे पे पी ओईल लगा लिया है लोही पे भी ताके हमारी पूरी है असानी से देखे कितनी स्पाइसी हमारी पूरी बनी है उसमें भी स्पाइसी जनाजर आ रही है एक सार चारो तरब से हमने एक साथ बेलनी होती है ताके हमारी पूरी है वो अच्छी तरह फूल जाए कहीं से मोटी कहीं से पटली नहीं रहनी चाहिए इसी परकार से हम अपनी सभी पूरियों को ओईल लगा लगा कर बेल लेंगे हमने अपनी चार पूरियां बेल कर त्यार कर लिए है इसी परकार से हम अपनी दूसरी पूरियों की भी भी लेंगे आई लो अब हमारा बिल्कुल गर में है अब धीरे शिंच कर के हम इसमें अ करके पूरी सेखते जाएंगे जे पूरियां अचार चटनी हरी चटनी धनिये पडिन्य की चटनी इमली की चटनी और मिर्ची के जो आन का चाहा रहता है उसके साथ सरव कर सकती है यह खाने में बे हद पेस्टी रहती है देखिए हमारी पूरी फूल रही है बिलकुल फूल गई है इसका मतलब जे है कि हमारा आटा बिलकुल ठीक लगा है देखे कितनी फूल गई है जब हमारी चारो तरफ से पूरी फूल तो उसका मतलब रहता है कि हमने अट्टा ठीक लगाया है दिरे दिरे पल्ट कर हम दोनों तरफ से अच्छी तरह इसको सेक लेंगे हमने अपनिया चार पूरी त्यार कर लेंगे बाकी की पूरिया भी हम इसी परकार से फ्राई कर लेंगे देखिए हमारी पूरिया कितनी फुली फुली अच्छी बनी है क्रिस्पी भी है पूरिया देखिए पूरी क्रिस्पी है आसे नहीं है कि लूजसी है है इसी परकार से आ भ έχει बहाष द्वादिस्टे है, भस आपने एक बात का ध्यान है कि पहले हम आख़े ढ़ना होता है ह्यार्लू बात में डालनी बहार लो स्फेर मोटते है नहीं तो आप को ज्याद हमत lug़ जाता है यह खाने में भी हग टेस्टी है आप ज़रूर बनाकर ट्राइ कीजिए प्लीज सस्क्राइब लाइक शेर और प्मेंट फो मैं वीडियो थैंक्स वेरी मुच्छ